हलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे माइको प्लास्मा नीमोनिया के बारी में एक बार फिर चाइना हमें वाइरस गिफट में भीज रहा है लेकिन ये चाइना का ये गिफट हम तक ना पहुचे इसके लिए हमें क्या करना चाहिए यहाम इस वीडियो में जानेंगे साथी टेस्ट किये हैं जिसमें सैवन सैंपल पॉजिटिव मिले हैं दोस्तों जब भी सीजन चेंज होता है इस्पेशली विंटर आता है कॉमन फ्लू होता है जिसके कारण छोटे बच्चों में नाग पहना गले में खराश होना यह होता है कॉमनली नीमोनिया जो हमारे सुसाइटी फैलता कैसे है यह रिस्पारेट्री सिस्टम की लाइनिंग को डैमेज करता है लाइक थ्रोट लंग्स विंड पाइप तो अगर कोई परसन माइको प्लास्मा नीमोनिया से इंफेक्टेड है जब वो खासता है या चीकता है तो ड्रॉपलेट में बैक्टेरिया होता है अग लेकिन ऐसा इस केस में बिलकुन नहीं है अगर आप इंफेक्टेड परसन में थोड़ी देर के लिए मिलेंगे यहाथ मिला लेंगे चू लेंगे तो फैलेगा ऐसा नहीं है नेक्स बात करते हैं कौन-कौन से लक्षन देखने को मिलते हैं सास लेने में तकलीफ होगी ज्या पूटम टेस्ट करेंगे इसरे टेस्ट करते हैं और एंटिबाटिक्स देते हैं और यह ठीक हो जाता है लोगों के लिए ज्यादा खतरनाक है जिन्हें HIV है एड्स है लंग्स प्रॉब्लम है ब्रॉंकाइटिस है अस्थमा है डाइबटीज टीबी क्योंकि इन लोगों में पहले ही वीक रहती है उनकी इम्मुनिटीव वीक है उनमें ये बीमारी फैलता है यह आपको ज्यादा सतर्क रहना चाहिए अपैतिक के दो मेडिसिन जिसे आप इस बीमारी को आने से रोक सकते हैं आर्सनिक अल्बम 30 टूडॉब डिरेक्ली ओन टंग सुभा में लेना है ए जरूर यूज़ कीजिए अच्छा खाना खाईए टेंशन नहीं लीजिए अधर वाई इसे कोई बखत बड़ी बीमारी नहीं है जिससे आपको जादा ठेंशन लेने की जरूरत है इन्हां अगर कोई भी बीमारी फैलती है तो आपको पहले से साब्धानी बरतनी चाहिए त हू़ आपको जापको जाइए टेंशन लë खाने अबादा रएपत बादाए बीमारी नहीं है जिससे आपको